नमस्कार दोस्तों, railway की तैयारी करने वाले जितने भी छात्र हैं ग्रुप डी की वैकेंसी का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं और ग्रुप डी की वैकेंसी जल्द आने वाली भी है। और बहुत सारे लोगों के मन में यह सवाल है कि कितनी संख्या रह सकती है, क्या जिस तरह से वैकेंसी दिया जा रहा है क्या इतनी ही संख्या में ग्रुप डी को भी निपटा दिया जाएगा, ग्रुप डी में आईटीआई रहेगा या हटेगा, ये एक सबसे बड़ी मुद्दा है क्योंकि पिछले बार भी प्रोटेस्ट हुआ था आईटीआई को लेकर। जो आईटीआई किए हैं वो उनके पक्षधर में है, जो नहीं किए हैं उनका कहना है कि आईटीआई नहीं रहने वाला है। सारी चीजों पर बात करेंगे, हमारे साथ navin sir हैं और navin sir से सटीक जानकारी हमको नहीं लगता है कि कोई दे सकता है। सबसे पहले सर स्वागत है आपका।
जी बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, एक विवाद टाइप से चल रहा है, railway group D में आईटीआई रहेगा नहीं रहेगा, बहुत सारे लोग ट्रोल भी बहुत लोगों को कर रहे हैं। जो लोग आईटीआई के पक्ष में बोल दे रहे हैं उनका विरोध होने लग रहा है, जो लोग कह रहे हैं कि नहीं होगा उनको लोग बोल रहे हैं कि नहीं नहीं बहुत अच्छा बोला है।
नहीं, सबसे बड़ी बात यह है कि आप खुश करने वाली प्रवृत्ति भी नहीं रख सकते हैं, क्योंकि जो भी चीज है मेरे या आपके कहने से बदलने वाली नहीं है, वो सब सारा सिस्टम का खेल है।
हम्म।
जो सिस्टम यानी कि railway जो नियम कानून बनाई है, आप छात्र हैं उसको फॉलो करना है।
हम्म। सर, एक चीज पहले बात करने से एक चीज पहले सर, ग्रुप डी की जो पिछला वैकेंसी था सर उसमें बहुत सारा आईटीआई को लेकर हंगामा भी हुआ, आप भी जान रहे हैं, सेक्रेटरी के पास आप भी जाते थे, आप लोग को भी मीटिंग में बुलाया जाता था।
और हम्म
सर नोटिफिकेशन में क्या बोला गया था? क्या बोला गया था कि अगले दो साल में आईटीआई ऐड किया जाएगा या अगली वैकेंसी में आईटीआई ऐड किया जाएगा? उसमें नोटिफिकेशन में क्या कुछ बोला गया सर?
ये बात बिल्कुल स्पष्ट थी।
हम्म।
पिछली बार ही आईटीआई को इम्प्लीमेंट कर दिया गया था, लेकिन छात्रों के हंगामा के कारण, चूंकि अचानक इम्प्लीमेंट की थी, बहुत सारे छात्र आहत इससे हो रहे थे।
हम्म। हम्म।
स्वाभाविक है, है कि पहले से जो छात्र तैयारी कर रहे थे उनके पास आईटीआई की डिग्री नहीं थी, तो उनको परेशान होना जायज था उस समय 2019 के वक्त।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन बाद में railway उसी समय ये बात क्लियर कर दी कि अब आगामी जो भी ग्रुप डी की वैकेंसी आएगी उसमें अनिवार्यतया आईटीआई इंप्लीमेंट रहेगा, यानी आईटीआई लागू रहेगी।
हम्म।
उसके बाद बजाबते नोटिस भी निकाली स्पेशली, और नोटिस निकाल करके उसमें भी ये क्लियर की कि आगामी जो आई ग्रुप डी की वैकेंसी आएगी उसमें आईटीआई लागू रहेगी, आईटीआई वाले ही बच्चे फॉर्म भर सकते हैं।
हम्म।
उसके बाद अभी आप देखे होंगे कि फिर आरटीआई बच्चों के द्वारा लगाया गया, तो वहां पर भी क्लियर किया गया कि स्पष्ट रूप से कि आईटीआई के लिए जो क्वालिफिकेशन होगा, एक तो टेंथ प्लस एक्ट अप्रेंटिसशिप, यानी कि जो बच्चे अप्रेंटिस किए हैं या तो उनको दिया जा रहा है इसमें तवज्जो, उनके लिए स्पेशल सीट रिजर्व है।
हम्म। हम्म। दिया जाएगा, हाँ। हम्म।
दूसरा उसमें दिया गया अथवा टेंथ प्लस आईटीआई, ये दो क्वालिफिकेशन की बातें की गई है। उसमें जैसे अलग-अलग डिपार्ट है railway में, वहां पर जो ग्रुप डी का बहाली होना है, चाहे वो मैकेनिकल से रिलेटेड है, सिविल से रिलेटेड है, इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन है, उसके बाद कैटरिंग है, ये सारा अलग-अलग डिपार्ट है, सब जगह आईटीआई इंप्लीमेंट होगा।
हम्म। हम्म।
एक दो ऐसे पोस्ट हैं उसमें जैसे ऑफिस असिस्टेंट का है, कुछ एक दो ऐसे पोस्ट है कि जहां पर आईटीआई का कोई मतलब नहीं है, तो मे भी एक दो पोस्ट ओपन रहे, लेकिन बाकी सारी सीटों पर आईटीआई ही रहेगा, ऐसा क्लियर है।
हम्म। हम्म। पिछले नोटिफिकेशन के आधार पे कह रहे हैं सर?
नहीं, पिछले नोटिफिकेशन के बाद भी स्पेशल, इसको नोटिफाई किया गया।
हम्म। जो आरटीआई आरटीआई के द्वारा।
आरटीआई तो अभी क्लियर हुआ है, लेकिन इसके पहले भी नोटिस बीच में निकाली थी railway कि अब जब भी आगे ग्रुप डी की वैकेंसी आएगी तो उसमें आईटीआई रहेगा।
हम्म। सर बहुत सारे पोस्ट पे ग्रुप डी की वैकेंसी आती है, तो कितने पोस्ट पे रह सकता है और नहीं रह सकता है सर? क्या कुछ वो आज जैसा कह रहे हैं कि दो तीन पोस्ट, तो आईटीआई नहीं करने वाले और एप्लीकेंट जो अप्लाई करते हैं फॉर्म, उनकी संख्या ज्यादा है जो आईटीआई नहीं किए हैं सर, वो हमेशा ज्यादा रहता है, तो एक भारी संख्या उससे इफेक्टिव होगा सर।
नहीं नहीं, इफेक्टिव होने का यहाँ पर कोई मतलब नहीं है। हम ही बोल देंगे कि नहीं नहीं होना चाहिए तो कोई जरूरी है थोड़ी कि वैसा ही इम्प्लीमेंट हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो सरकार अपनी सुविधाओं के हिसाब से नियम कानून बनाती है।
हम्म।
अब वहां पर वो समझती है कि आईटीआई वाले बच्चे ही इस पोस्ट के लिए बेहतर कारगर साबित होंगे, तो उसी हिसाब से पोस्ट भी ईजाद किया गया है, मेडिकल स्टैंडर्ड उसका ईजाद किया गया है और उसी हिसाब से वैकेंसी, वैकेंसी के लिए बताया भी गया है।
हम्म। हम्म।
तो अब बात रही कि नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी आ सकती है, ये साथ में महत्वपूर्ण है।
हम्म।
वैकेंसी कब तक आ सकती है, ये महत्वपूर्ण है।
बिल्कुल बिल्कुल। और बहुत सारे लोग कह रहे हैं पचास हजार, कोई साठ हजार, कोई सत्तर हजार, कोई कह रहा है कि तीस हजार भी आ सकता है।
नहीं, नहीं, कहने का तो एक लाख भी वैकेंसी आएगी ऐसा भी कहा जा रहा है, लेकिन बोलने से सिर्फ होना नहीं है।
हाँ।
जिस हिसाब से एग्जाम कैलेंडर railway दे रही है, तो अगर जैसे ऑपरेटिंग पोस्ट जितने भी हैं और टेक्निकल पोस्ट सेफ्टी कैटेगरी के जितने भी हैं, तो वहां वैकेंसी नंबर ऑफ वैकेंसी थोड़ा अधिक संख्या में निकल रही है, बाकी पोस्ट पे वैकेंसी कम आ रही है।
हम्म। हम्म।
आप देख लीजिए एनटीपीसी देख लीजिए, ग्रेजुएट लेवल और अंडर ग्रेजुएट लेवल कितनी इक्यासी सौ वैकेंसी और तीन हजार के अप्रॉक्स वैकेंसी।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
वहीं पर आप देख लीजिए ड्राइवर की वैकेंसी को छप्पन सौ छियानवे से बढ़ाना पड़ा, फिर टेक्नीशियन की वैकेंसी को बढ़ाना पड़ा। तो इस हिसाब से ग्रुप डी चूंकि सेफ्टी कैटेगरी का ही मैक्सिमम इसमें पोस्ट है, तो लगता है कि यहाँ पर चूंकि एग्जाम कैलेंडर की भी बातें कही गई है कि अब प्रत्येक साल एग्जाम कैलेंडर दी जाएगी और अगले बार जो वैकेंसी आएगी उसकी भी संभावनाएं बता दी गई है railway के द्वारा कब कब आनी है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो इससे जाहिर होता है कि एक बड़ी संख्या में वैकेंसी ना रह करके और बहुत कम भी नहीं रहेगी, अप्रॉक्स पच्चीस हजार से तीस हजार की संख्या में ग्रुप डी की वैकेंसी इतना ही रह सकती है।
इतना ही रह सकता है
हमको नहीं लगता है कि इससे ज्यादा वैकेंसी देगी।
सर। हमको लगता है railway की सबसे पुरानी कोचिंग है आपकी। हमको लगता है पूरे पटना में railway के लिए आप जाने जाते थे और बाईस साल से हो गया लगभग आपको railway में पढ़ा रेल, काम करते हुए, और railway के छात्र भरोसा भी बहुत ज्यादा करते हैं सर।
बाईस साल से जी हाँ, बाईस साल प्लस हमारा हो गया इसमें।
आपको लगता है बीस हजार या पच्चीस हजार की संख्या में आएगी पिछले ग्रुप डी की वैकेंसी को देखते हुए संतुष्ट हो पाएंगे छात्र?
नहीं, पिछली बार एक लाख तीन हजार वैकेंसी ग्रुप डी की आई थी और एक करोड़ पंद्रह लाख बच्चे फॉर्म भरे थे, एक करोड़ पंद्रह लाख बच्चे फॉर्म भरे थे।
हम्म। और करोड़ों फॉर्म थे। हम्म। हम्म।
तो इतनी संख्या इसलिए थी कि वो ओपन वैकेंसी थी, उसमें टेक्निकल वाले बच्चे भी थे, नॉन टेक भी थे, जेई थे, फिर उसके बाद जो बीटेक किए हुए, डिप्लोमा किए हुए, पीएचडी किए हुए तक छात्र भरे थे।
लेकिन इस बार चूंकि अगर फिक्स कर दिया गया कि आईटीआई वाले ही बच्चे सिर्फ इम्प्लीमेंट होंगे, जैसा कि आप देख ही रहे हैं कि अब बाजाबते आरटीआई वगैरह में भी खुलासा किया जा रहा है, तो वैकेंसी एक निश्चित संख्या में फॉर्म अप्लाई होगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि एक निश्चित संख्या का मतलब हुआ कि पाँच लाख दस लाख <laughs> जित फिर भी आपका पच्चीस लाख से कम नहीं होगा, ये बात तय है।
हम्म। नहीं, हाँ।
पच्चीस लाख तो पच्चीस हजार पोस्ट के लिए पच्चीस लाख वैकेंसी, सॉरी पच्चीस हजार पोस्ट के लिए पच्चीस लाख अप्लीकेंट कम से कम होंगे।
पच्चीस हजार। अच्छा, हाँ। अप्लीकेंट तो हाँ, कम से कम।
तो इस हिसाब से, और ग्रुप डी की वैकेंसी वास्तविक में बहुत टफ वैकेंसी है।
हम्म।
आप देखते हैं कि लगभग 40 परसेंट स्टूडेंट ज्वाइन करने के बाद आगे चल के छोड़ते हैं, ये अब तक का रिकॉर्ड है।
हम्म।
का सीट वैकेंट नहीं रह जाती है, ज्वाइन करने के बाद काम उनसे नहीं हो पाता है, तब जाके बाद में छोड़ते हैं।
सीट वैकेंट रह जाती है।
चूंकि गवर्नमेंट जॉब की लालसा है और बेरोजगारी चरम पर है, इसलिए करके ग्रुप डी का फॉर्म अच्छे अच्छे बच्चे भी जो कि कभी घर का काम नहीं किए होंगे, लेकिन ग्रुप डी का वैकेंसी भर देते हैं कि कम से कम railway में हमको जॉब प्राप्त होगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
बाद में जाके पता चलता है कि बच्चे उसके लिए खुद को सुटेबल नहीं पा रहे हैं, उनसे काम नहीं हो पा रहा है, तो अंततः उनको छोड़ना पड़ता है परिस्थिति। लेकिन अब दिक्कत ये हो गई है कि railway ये क्लियर कर दी है कि वन इस टू वन में ही हम रिजल्ट देंगे, यानी नंबर ऑफ वैकेंसी जितनी होगी ओवरऑल उतनी ही रिजल्ट हम देंगे। ऐसी परिस्थिति में अब दिक्कत ये हो गई है कि ये railway का एक पॉलिसी भी है आ, कि इससे वैकेंसी 40 परसेंट बचा लेना, ये मोदी जी का खेला है, आप समझिए ना क्या आंकड़ों का खेल है ये।
हर हर वैकेंसी जैसे टीआरई में चल रहा है।
हाँ, तो अगली वैकेंसी में उतना पिछली वैकेंसी ही जाके ऐड हो जाएगी।
हम्म।
अब 40 परसेंट बच्चे छोड़ेंगे, अगर मान लीजिए पच्चीस हजार वैकेंसी निकलती है तो दस हजार वैकेंसी तो ऐसे ही खाली रह जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
यही बातें चल रही।